Hello everyone, this is Indra Vikram, welcome to Magnet Brains. आज की वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं the Atlantic crossing के बारे में, यानी कि पहली बार जब स्पेन से कोलंबस निकलकर अटलांटिक ओशन को क्रॉस करके अमेरिकन ट्राइब्स के कांटेक्ट में आया, तो उसी टॉपिक को हमने नाम दिया है the Atlantic crossing. ठीक है, अब अटलांटिक ओशन को क्रॉस करके ये ढूँढने निकला था भारत देश, इंडिया, लेकिन इसकी किस्मत में कुछ और लिखा था और वो पहुंच कहीं और गया। तो कहानी जो बन गई वो बन गई और वो हम समझते हैं। Atlantic crossing में क्या हुआ, <clears throat> ये पूरा जो सिनेरियो है इस पूरे Video में हम समझेंगे कि क्या-क्या शुरुआत हुई और किस किस तरीके से कोलंबस जो है वो आ, स्पेन को लीड करेगा आगे। चलो, तो क्रिस्टोफर कोलंबस जो है वो <clears throat> 1451 to 1506, this is the time period, ये उसका टोटल टाइम पीरियड है। 1451 में उसका बर्थ होगा और 1506 में ही वॉज डाइड। ठीक है, कोलंबस के अर्ली लाइफ के बारे में बात करोगे तो कोलंबस अपने आप में एक <clears throat> formal education में ढला हुआ व्यक्ति नहीं था, उसको औपचारिक शिक्षा नहीं मिली हुई थी, है ना, यानी स्कूल जाना और प्रॉपर इस तरीके से नहीं था। उसने एक्सपीरियंसेस से सीखा था और अक्सर इस तरीके के लोग जो एक फॉर्मल एजुकेशन भले अचीव ना करें, क्योंकि फॉर्मल एजुकेशन जो है वो आपको बहुत नपी तुली सीखे सिखाए चीज़ें बताती है, है ना। जो फॉर्मल एजुकेशन नहीं ग्रहण करते वो लोग कैसे सीखते हैं? वो लोग सीखते हैं एक्सपीरियंसेस से, अपने और दूसरों के एक्सपीरियंसेस से। ठीक है, इसके अलावा उनके चारों तरफ जो चीज़ें हो रही होती हैं उनको वो ऑब्जर्व करते हैं, उनसे भी उनको रियलाइजेशंस आते हैं। तो इस तरीके से कोलंबस भी जो रिस्क लेने के लिए तैयार है, ये रिस्क लेने के लिए कहीं ना कहीं उसकी एम्बिशियसनेस उसको तैयार कर रही थी। तो Columbus was a self taught man, ठीक है, जिसने ज़िंदगी के अनुभवों से, खुद के और दूसरों के अनुभवों से सीखा था और अब वो तैयार था कुछ एडवेंचरस करने के लिए, अपना नाम कमाने के लिए, अपने नाम को दुनिया में जो है वो आ, एक प्रसिद्धि दिलाने के लिए, ग्लोरी के लिए। ठीक है, क्योंकि उसे पता था कि देखो अगर वो समुद्री यात्राएं करके कुछ नए आइलैंड्स को डिस्कवर करता है, नए आइलैंड क्या उसके दिमाग में तो इंडिया था, तो जो इंडिया का ट्रेडिंग रूट है अगर उसको वो रीडिस्कवर कर पाया, उसको वो प्राप्त कर पाया, तो उससे ज़्यादा महान व्यक्ति उस समय यूरोप में कोई होगा नहीं, क्योंकि बहुत बड़ी ज़रूरत थी यूरोप की इंडिया के साथ ट्रेडिंग रिलेशंस को रीइस्टैब्लिश करके या पूर्वी देशों के साथ ट्रेडिंग रिलेशंस को रीइस्टैब्लिश करना और उस ट्रेड रूट को फाइंड आउट करना जो आ, सी के थ्रू जाएगा, समुंदर के थ्रू जाएगा और <clears throat> इनकी ज़रूरतों को पूरी करेगा। तो इसी आ, खोज में, इसी एक्सप्लोरेशन में क्रिस्टोफर कोलंबस जो है वो निकल रहा है यहाँ से, है ना। तो <clears throat> इसका जो सफ़र है वो पूरा एडवेंचर से भरा है और ग्लोरी तो उसको फॉलो करती हुई आज तक उसके साथ है। कोलंबस, कोलंबस भले इस दुनिया में खोज खाज के जो भी था वो चला गया हो, लेकिन अब उसका नाम तो हम पढ़ ही रहे हैं, तो ग्लोरी जो है उसके साथ में जो जुड़ी हुई है, प्रसिद्धि तो उसके साथ में जुड़ी हुई है। चलो, तो <clears throat> उसने आ, ये जो पूर्व की तरफ का रास्ता है, पूर्व की तरफ का जो ट्रेडिंग रूट है, उसके बारे में सिर्फ अभी सुना था, ध्यान रखना है ना। मार्को पोलो की किताबों में इंडीज का वर्णन सुना था उसने, पूर्वी देशों का, भारत का विशेषता उसने वर्णन सुना था, ठीक है। तो अभी तक उसने पूर्व के बारे में सिर्फ जाना था, ठीक है। और इन कहानियों को सुनने के बाद अब मन ही मन कोलंबस ये ठान रहा था, मन ही मन अपने आप में ये डिटर्मिनेशन कर रहा था कि हाँ, मुझे पूर्व के उस देश को, पूर्व के उस छोर को, पूर्व के उस क्षेत्र को खोजना है जिसका वर्णन किताबों में, जिसका वर्णन लोगों की बातों में रहा है, ठीक है। तो कोलंबस को लग रहा है कि वो ये काम कर पाएगा, कोलंबस को आत्मविश्वास है कि वो ये काम कर पाएगा और इसी की वजह से वो पश्चिम की तरफ यात्रा करना शुरू करता है, ठीक है। पश्चिम की तरफ यात्रा करने का अर्थ है कि यूरोप की लोकेशन तो बहुत अच्छे से आप जानते ही हैं। अब यूरोप की लोकेशन से जब आप चलेंगे उधर से, ठीक है, तो यूरोप की लोकेशन के हिसाब से चलेंगे तो आपको नॉर्दर्न अटलांटिक, सदर्न अटलांटिक, ठीक है, ओशन मिलेगा ही, ठीक है, और आपको वेस्ट की तरफ ही आना पड़ेगा ना, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। तो आप वेस्ट की तरफ आओगे और वेस्ट की तरफ से फिर जो है वो साउथ की तरफ जाओगे और उसके बाद ईस्ट की तरफ आओगे। तो this will be the path, ये वो रास्ता होगा जिसको आप फॉलो करोगे, है ना। कोलंबस को अभी इतना ज्ञान नहीं था कि वो, मतलब इतना ज्ञान होता तो वो क्यों ना भारत ही पहुंच गया होता। चलो, तो इस तरीके से वो पश्चिम की तरफ तैरेगा, पश्चिम की तरफ मतलब उसका शिप तैरेगा और वो तैरता हुआ पहुंचेगा पूर्व के देशों की तरफ, ठीक है, और वो उस नए रास्ते को खोजेगा जो कि पूर्व की तरफ, ईस्ट की तरफ, या कहें इंडीज की तरफ, द इंडीज की तरफ लेके जाता है। क्लियर है? चलो, <clears throat> अपनी कहानियों में सबसे ज्यादा इंस्पिरेशन कोलंबस को जो मिला वो मिला था इमागो मुंडी के वर्क से। ये कौन है? ये एक <clears throat> आ, पादरी, एक पोप या कहते हैं एक क्लर्जी है, ठीक है, एक चर्च अथॉरिटी है, जिसने क्या लिखा था 1410 में एस्ट्रोनॉमी और ज्योग्राफी के ऊपर बुक लिखी थी और इसी में उसने पूर्व के रास्तों का जिक्र किया था, यानी कि पश्चिम से होते हुए, समुद्री मार्ग से होते हुए किस तरीके से आप पूर्व के रास्ते की तरफ पहुंचेंगे उसका जिक्र किया हुआ था इसने इस किताब में, ठीक है। तो इस बुक को पढ़ने के बाद, इमागो की बुक को पढ़ने के बाद क्रिस्टोफर कोलंबस जो है वो इन्हीं थ्योरीज को फॉलो करता हुआ, जो कि कार्डिनल पियरे द्वारा दी गई थी, आगे की तरफ बढ़ेगा। क्लियर? तो उसका जो रास्ता है वो बेसिकली मार्को पोलो की कहानियां, उसके खुद के करेजियस जो इंस्पिरेशन है, है ना, और इसके अलावा इमागो की जो किताब है, ये उसका रास्ता जो है वो आगे तय कर रहे थे। अपने प्लान को कोलंबस ने बाकायदा डिज़ाइन किया कि वो जाना चाहता है पश्चिम के रास्ते से पूर्व का जो सफ़र है वो तय करना चाहता है। तो इस तरीके से वो आगे बढ़ने की कोशिश करेगा और अब आगे बढ़ने में उसे सबसे पहली ज़रूरत जो है वो है एक तरीके से एक वैलिडिटी प्राप्त करने की, एक अधिकार प्राप्त करने की, राइट प्राप्त करने की कि हाँ वो ऑफिशियल रूप से आधिकारिक तौर पर समुद्री यात्रा में निकले और साथ साथ उसके समुद्री यात्राओं का खर्च जहाज से लेके सैनिकों से लेके खान पान से लेके जिन जगहों पर वो जा रहा है वहाँ पर सेफ्टी के लिए कुछ तमाम चीज़ें जो सोल्जर्स और सैनिक तमाम सारी चीज़ें जो भी ज़रूरत की हैं, इन संसाधनों को जो है वो चाह रहा था कि कोई व्यवस्था कर दें इनकी। तो अपने प्लान को लेके सबसे पहले कोलंबस कहाँ पहुंचा? पुर्तगाल पहुंचा, ठीक है। तो पुर्तगाल के <clears throat> जो सम्राट है उनको उसने अपना प्लान बताया, ठीक है, और उसको लगा कि ये लोग सैंक्शन कर देंगे मेरे प्लान को और मुझे रिसोर्सेज प्रोवाइड कर देंगे और मुझे रिसोर्सेज प्रोवाइड कर देंगे तो फिर <clears throat> मैं आगे की तरफ बढ़ूंगा, ठीक है। चलो अब वो जो परमिशन मांग रहा था, परमिशन आपने पिछले वीडियोस में देखा होगा, मैंने आपको बहुत सारे कुछ एरियाज बताए थे, ठीक है, जैसे आइबेरियन पेनिनसुला और इसके बाद फिर अफ्रीका की तरफ, वही मैंने जिक्र किया था पोर्ट ऑफ पैलेस का, ठीक है। तो पोर्ट ऑफ पैलेस का मैंने जिक्र किया था कि पोर्ट ऑफ पैलेस के आगे उसके बियॉन्ड जो है अभी आगे जाने में थोड़ा सा एक हिचकिचाहट थी लोगों को, खासकर हमारे जो सेलर्स हैं, हमारे जो नाविक हैं उनको, ठीक है। <clears throat> चलो तो जो इसके आगे यहां तक का तो सफर सैंक्शन कर किया जा चुका था, लेकिन इसके आगे का सफर सैंक्शन करने के लिए पुर्तगीज अथॉरिटीज जो है वो तैयार नहीं हुई, है ना। तो पुर्तगीज अथॉरिटीज जब तैयार नहीं हुई तो हमारे जो कोलंबस है इसने आ, अपना प्रपोजल दिया स्पेनिश अथॉरिटीज को, स्पेन के राजा को। स्पेन के राजा ने कोलंबस का जो सफ़र है उसको स्वीकार कर लिया कि ठीक है, हम आपको अधिकार देते हैं, आप जाएं और एक्सप्लोर करें उन टेरिटरीज को, पूर्व के खासकर रास्ते को आप एक्सप्लोर करें। तीन देशों का आपने नाम जो है वो यूरोप के कहानी में मुख्यतः पढ़ा है, इंग्लैंड का, फ्रांस का और स्पेन का, ठीक है। तो उस समय यूरोप की राजनीति में ये भी बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले कर रहे थे, ठीक है। तो स्पेन का जो राजा है थोड़ा सा ज़्यादा एम्बिशियस ही है, इसलिए उसने इस सी वॉयज को, इस समुद्री यात्रा को सैंक्शन कर दिया और यहाँ से कोलंबस का जो मार्ग है वो प्रशस्त हुआ, रास्ता खुला और कोलंबस आगे निकलेगा, ठीक है। चलो कोलंबस जब आगे निकलेगा तो उसने <clears throat> एक नाव तैयार करवाई। नाव शब्द का ज़्यादातर नेव कह दो या नाव कह दो, ज़्यादातर हम जिक्र करते हैं, है ना। और हमारी जो भाषा है उस भाव, उस भाषा में नाव शब्द का जिक्र तो क्लियर हो कि भाई पानी में एक <clears throat> वुडन या जो है ना एक, एक ऐसा ऑब्जेक्ट, एक ऐसा वस्तु जो आपको पानी में तैरा के एक जगह से दूसरी जगह लेके जाएगा, है ना, पानी में फ्लोट करता हुआ वो आपको एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाएगा, जिसे आप सामान्य भाषा में नाम दे देते हो नाव। तो ये नाव शब्द जो बेसिकली है उस समय स्पेनिश भाषा में प्रयोग किया जाता था बड़े हैवी जहाज़ों के लिए, ठीक है। बड़े बड़े हैवी जहाज जो होते थे, बड़े भारी भरकम जो जहाज होते थे, उनके लिए ये शब्द प्रयोग किया जाता था। और ये स्पेनिश भाषा में जो नाव शब्द आया है बेसिकली अरबों से आया है, ठीक है। तो ये अरब ट्रेडिशन से, अरब कल्चर से, अरब परंपरा से बेसिकली ये शब्द स्पेनिश लैंग्वेज में आया है। चलिए, तो <clears throat> Columbus ने भी अपना एक बेड़ा तैयार किया, ठीक है, जो कि एक छोटा सा नाविक बेड़ा था जिसमें चंद सैनिक, कार्गो सामान कोलंबस लीड करने के लिए, उसके और कुछ साथी <coughs> और इस तरीके से ज़रूरत के जितने भी लोग और होने चाहिए वो सारे लोग थे। ये जो बेड़ा है वो तैयार हुआ एक भारी भरकम शिप में बैठ के आगे बढ़ने के लिए, और उस शिप का नाम था सेंटा मारिया, ठीक है। तो वो शिप जो है सेंटा मारिया, ये आप देख रहे हैं, ये वही शिप है जिस पर कोलंबस बैठकर पूर्वी देशों के लिए अल्टरनेट ट्रेडिंग रूट को खोजने के लिए निकलेगा। अब यहाँ से सांता मारिया से जब वो आगे निकला तो अब ऑब्वियस सी बात है जहाज में जो सामान है तो वही है, जो लोग हैं वो भी यही हैं, लेकिन इसके अलावा इस जहाज के प्रोटेक्शन के लिए, बैकअप के लिए दो और छोटे जहाज जो हैं उनको अपॉइंट किया गया, ठीक है। तो दो छोटे और जहाज हैं या छोटे नाव जैसे हैं जो इस बड़े हैवी बोट से या नाव से थोड़े छोटे थे, ठीक है, पिंटा एंड नीना। तो ये वो शिप्स थे, स्मॉल लाइट शिप्स, जो इस जहाज को बैकअप करने, प्रोटेक्शन करने के लिए इस जहाज के साथ रहेंगे। कोलंबस खुद इस नाव को लीड कर रहा था, कोलंबस खुद इस नाव में सवार था सांता मारिया में, और वो मैप के सहारे, नेविगेशन टेक्निक्स के सहारे और अपने जो आप कह दें कि इंस्पिरेशन है उसके, अपने जो उसके बुलंद इरादे हैं उनके सहारे वो धीरे धीरे आगे बढ़ता चला जा रहा था। कई दिनों के <clears throat> यात्रा के बाद भी, दसों दिन, बारह दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन की यात्रा के बाद भी इन्हें कोई आइलैंड जैसा दूर दूर तक सिर्फ पानी ही पानी और कोई महाद्वीप या कोई ज़मीनी जगह दिखी ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ से कोलंबस जो है वो एक <clears throat> लूप लेगा, ठीक है, और उसका जो मार्ग है वो कन्वर्ट होगा, ध्यान रखिएगा, है ना। और उसका मार्ग जैसे ही कन्वर्ट हुआ, क्योंकि वो ट्रेड विंड वगैरह के सहारे उस समय चल रहा था, है ना, और ट्रेड विंड के सहारे चलता हुआ उसका उसका जो मार्ग है वो भटका और वो पहुंचा अमेरिका की तरफ, ध्यान रखिएगा। चलिए ठीक है, तो 33 दिन की यात्रा के बाद लगभग कोलंबस को कुछ आइलैंड्स जैसे दिखे, कुछ ज़मीन के क्षेत्र दिखे, ठीक है। और <clears throat> ये वो समय था, 33 दिन की यात्रा कर रहे हैं आप और 33 दिन तक आपने जहाज़ में ही काटे हैं, तो अब आपकी जो स्थिति है उसमें आप समझ सकते हैं कि रेस्ट मांग रही होगी आपकी बॉडी। कोलंबस और कोलंबस के साथियों के साथ भी ऐसा था, पूरा जो क्रू था, पूरा जो आ, उनका नाविक दल था, वो लोग चाह रहे थे कि कुछ देर विश्राम किया जाए, ठीक है। <clears throat> हालांकि कुछ लोग तो इस यात्रा से इतने हतोत्साहित थे, इतने डिमोटिवेट हो रहे थे, थकावट और जो आ, क्या कहें सी सिकनेस है वो इनको इस हद तक परेशान कर रही थी कि इन्होंने आगे जाने का जो ख्याल है वही अपने दिमाग से निकाल दिया। लेकिन कोलंबस अभी रिट्रीट करने या वापस जाने के प्लान में नहीं था, है ना। उसने जो है <clears throat> आगे बढ़ने की सोची कि हम आगे बढ़ें। फाइनली 12 अक्टूबर चौदह सौ बानवे, ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर 1492, ये वो दिन था जब कोलंबस कहाँ पहुंचेगा अपना, उसने एक ज़मीन देखी फाइनली, एक आइलैंड का इलाका जहां पर रुका जा सकता था वो देखा, क्लियर है। और अब वो रीच, मतलब उनको लगा कि अब वो they have reached at India, वो जिस जगह पर पहुंचे हैं ये भारत देश है, क्योंकि वो दिमाग में तो भारत देश की तरफ रुख करके निकले थे। तो कोलंबस को लगा कि हाँ मैंने भारत के लिए अल्टरनेट जो रास्ता है वो खोज लिया, क्लियर है। <clears throat> और जहां पर वो पहुंचा वो भारत देश तो नहीं था, ये तो हम सब लोग जानते हैं कि भारत देश कोलंबस आ ही नहीं पाया बेचारा। तो जहां पर वो पहुंचा वो भारत देश नहीं था, ठीक है। और उन जगहों का वो छोटे छोटे आइलैंड ग्रुप्स थे, कैरेबियन आइलैंड्स, और फिर वहीं से वो south north America south America की तरफ पहुंचेगा। तो कोलंबस बेसिकली जो है वो छोटे छोटे आइलैंड्स के पास पहुंचा था, ठीक है। और आपका जो ग्रेटर एंटिलिस है उसी के पास नॉर्थ में आपका छोटा सा ग्रुप ऑफ आइलैंड है जहाँ पे एक कंट्री है बहामास, ठीक है। तो वहाँ पे वो आइलैंड ऑफ गुआनाहानी बहामास में पहुंचा। बहामास का नाम भी एक्चुअल में सिकंदर स्पेनिश भाषा के उसे में आता है, कोलंबस के ही आ, नाम पे रखा गया। कोलंबस के नाम नहीं कह सकते हैं, बट हाँ कोलंबस ने ही इसके नाम को आगे बढ़ाया बहामास को, या फिर स्पेनिश से आप कहते हैं इसकी ओरिजिन होती है, है ना। <clears throat> स्पेनिश भाषा में एक शब्द है बजमर, जिसका मतलब होता है स्वेलो शी, यानी उथला सागर। उथला सागर का मतलब जहां भी आपका आइलैंड एरिया होता है वहां पर पानी का जो स्तर होता है वो तो कम होगा, तो उसे कह सकते हैं आप उथला सागर, क्योंकि वहां पे उतनी गहराई नहीं मिलेगी आपको पानी की, डेप्थ ऑफ वाटर वहां पे उतना नहीं मिलेगा। तो वो स्पेनिश जो वर्ड है बजमर, उसी से वर्ड आगे आता है बहमस। क्लियर है? तो इस आइलैंड पे पहुंचा हमारा कोलंबस। क्लियर है? इन जगहों पर लोकल जो ट्राइब हैं वो पहले से रह रहे थे और लोकल ट्राइब्स के साथ स्पेन के ये जो नाविक आए थे इनका एनकाउंटर हुआ, इनका कन्फ्रंटेशन हुआ। ठीक है, confrontation of culture जिस बात को हम आगे लेके जा रहे हैं, confrontation of culture जिसकी हम बात कर रहे हैं, ठीक है, वास्तविकता में अब शुरू होगा। अभी तक तो ठीक है, एक जानकारी थी अलग अलग जगह पर, आपने पुराने वीडियोस में देखा कि अजटेक्स कहाँ है, मायंस कहाँ है, अरवाक्स कहाँ है, इंकास कहाँ है, ठीक है, उनका पूरा, पूरा पॉलिटिकल सिस्टम देख लिया था। और अब आप देख रहे हैं कि किस तरीके से यूरोपियन धीरे धीरे इनके कॉन्टैक्ट में आ रहे हैं। तो आज हमारा पहला कन्फ्रंटेशन हो गया जिसमें हमारी स्पेनिश जो <clears throat> क्रू मेंबर हैं, है ना, तो हमारे स्पेनिश क्रू मेंबर्स के साथ अरावाक कम्युनिटी के जो लोग हैं इनका आमना सामना हुआ। ठीक है, अरावाक कम्युनिटी के लोगों ने इन्हें अपना मेहमान माना, अतिथि माना और इनका भव्य स्वागत किया। <clears throat> ठीक है, और आप देखेंगे कि जब अरावाक कम्युनिटी के लोग इनसे मिलेंगे तो उनसे ना केवल अपनी चीज़ें शेयर करेंगे बल्कि अपना भोजन शेयर करेंगे और उनके साथ बहुत ही सम्मानजनक तरीके से पेश आएंगे। ठीक है, यहां तक कि <clears throat> जब हमारा कोलंबस है, ठीक है, <clears throat> आ, उनकी जेनरेसिटी को देखेगा, ठीक है, तो बहुत प्रभावित होगा और उसने अपनी जो लॉगबुक है उसमें लिखा भी है, उसने जो अपना यात्रा वृत्तांत है उसमें इस बात को मेंशन भी किया है कि इतने उदार हृदय लोगों को मैंने पहले कभी देखा ही नहीं, कि ऐसे लोग जिन्होंने ऐसे लोगों को जिनको जिनसे कभी मुलाकात ना हुई हो, जो अजनबी हैं पूरी तरीके से, जो बाहर से आए हैं, ऐसे लोगों के साथ इतने घुल मिल गए हैं और इतने प्रेम से रह रहे हैं जैसे ये हमें पहले से जानते हों। दूसरी चीज़ इसमें जो कोलंबस ने लिखी कि इन्होंने जो है वो हर वो चीज़ दी जिसे हम भले कीमती समझते थे, लेकिन वो ये शेयर करके रखते थे। ठीक है, यानी वो हमें <clears throat> हर एक चीज़ दे देते थे और उसमें जरा सा भी सोच विचार नहीं होता था कि ये चीज़ देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। हमारे लिए वही चीज़ें बहुत कीमती होती थी और हमें लगता था कि हमें कैसे मिलेंगे, लेकिन वो सहर्ष देने के लिए तैयार हो जाते थे, बहुत ईजिली देने के लिए तैयार हो जाते थे। इसका मतलब है कि ये लोग कैसे थे, ये लोग बहुत ही सिंपल हार्टेड लोग थे और इन्हें अभी ज़्यादा ग्रीड के बारे में नहीं पता था, या फिर आप कह दो कि सोना चांदी या जो भी रिसोर्सेज वहां पर थे उन रिसोर्सेज में प्रोप्राइटरशिप का कंसेप्ट अभी इनके यहाँ नहीं आया था। ठीक है, तो वो प्रोप्राइटरशिप जो होता है, अधिकार वाली जो भावना होती है, है ना, और खुद के लिए रखने और एंजॉय करने वाली जो भावना होती है वो अभी तक इन लोगों में नहीं आई थी। चलो <clears throat> कोलंबस आगे बढ़ा और कोलंबस इन लोगों से चीज़ें तो लेता ही रहा, इनसे गिफ्ट लेता रहा, इनसे और सोने की चीज़ें लेता रहा, गोल्ड और बाकी के जो ऑर्नामेंट्स हैं वो लेता रहा, ठीक है। और बिना इनसे कंसल्ट किए, ध्यान रखना, कोलंबस ने यहाँ पर क्या किया, अपना स्पेनिश फ्लैग जो है वो इसी जगह पर, गुआनाहनी का जो एरिया था, जो बहामास के आसपास का गुआनाहनी का एरिया है, यहीं पर हमारे कोलंबस ने क्या किया, अपना जो फ्लैग है, स्पेनिश फ्लैग जो है उसको रख दिया, या मैं कहूँ उसको प्लांट कर दिया, उसको लगा दिया, ठीक है। और उसका नाम रखा सैन सल्वाडोर, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो एल सल्वाडोर, ये सेंट्रल अमेरिका का जो एरिया है वो आपको बहुत अच्छे से पता है, ठीक है। तो सेंट्रल अमेरिका का ये जो हिस्सा है, नॉर्थ अमेरिका ऊपर और उसके बाद अब इधर आएंगे तो सेंट्रल अमेरिका का हिस्सा आपको दिख जाएगा। तो सेंट्रल अमेरिका के हिस्से में एल, एल सल्वाडोर का नाम तो आपने सुना ही होगा। इसी पे यही एक जगह है जिसका नाम रखा गया San Salvador. So this was the place actually जहां पर सबसे पहले अपना ऑक्यूपेशन शुरू किया कोलंबस ने। सबसे पहले जिस जगह को क्या किया, आ, अपने अधिकार क्षेत्र में लिया, वो था सैन सल्वाडोर। क्लियर है। यहां पर सैन सल्वाडोर ने, सैन सल्वाडोर नाम की जगह पर कोलंबस ने ना सिर्फ अपना अधिकार स्थापित किया, ना सिर्फ वहां स्पेनिश फ्लैग स्थापित किया, बल्कि वहां पर जीसस के नाम की प्रेयर शुरू करी एज अ जो भी क्रिश्चियन अथॉरिटी उसको मिली हुई थी, ठीक है, उस अथॉरिटी के हिसाब से उसने <clears throat> वहां पर क्या किया, प्रार्थना आयोजित करवाई और अपने आप को उस जगह का वायसरॉय अपॉइंट कर दिया। पिछले वीडियो में आपने बहुत अच्छे से देखा था जब हमने रिकॉन्क्वेस्टा का कंसेप्ट जो है वो पढ़ा था, उसी में मैंने आपको बताया था कि एक तरीके का कॉन्ट्रैक्ट जो है वो होता था स्पेनिश राजा और जो एक्सप्लोरर्स होते थे उनके बीच में, है ना, या फिर जो लोग एक्सपीडिशंस करते थे, अभियानों में जाते थे उनके बीच में। पर्पस ये होता था कि अगर आप नई टेरिटरी खोजते हैं, एक्सप्लोर करते हैं, तो आपको क्या होगा, उस पर्टिकुलर टेरिटरी का वायसरॉय बना दिया जाएगा, उस पर्टिकुलर टेरिटरी का रूलर बना दिया जाएगा और उस पर्टिकुलर टेरिटरी में आप जो है वो इंडिपेंडेंटली रूल कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। तो वो एक एम्बिशियसनेस तो अभी बहुत पहले से आपने पढ़ा कि इसके पास है, कोलंबस के पास वो है, है ना, और उसी एम्बिशियसनेस के चलते उसने अपने आप को यहाँ का वायसरॉय जो है वो अपॉइंट कर दिया। अब आप देखो, चंद लोग एक नाव में बैठकर आते हैं, लालची हैं, यहाँ के संपत्ति और संसाधनों पर उनकी नजर है, आते हैं और बिना किसी के, बिना किसी तरीके से, बिना किसी कंसल्टेशन के लोगों के, लोकल लोगों के बिना किसी कंसल्टेशन के अपने आप को वहां का शासक नियुक्त कर देते हैं, खुद को वहां का शासक नियुक्त कर देते हैं, क्योंकि उनको उनके राजा ने एक अथॉरिटी दी है, उनको वहां उनके एक राजा ने प्रॉमिस करके भेजा है कि ठीक है, जिन जगहों को तुम खोजोगे उन जगहों के तुम क्या हो जाओगे, अथॉरिटी बन जाओगे। तो ये एक आप कह दें कि बहुत ही आ, मतलब बेकार तरीके का कंसेप्ट है, लेकिन कंसेप्ट तो है ही है अब, है ना। एक व्यक्ति जो है वह एक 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 राजा जो है वो किसी भी व्यक्ति को कहीं का भी राजा बना दे रहा है, लॉर्ड बना दे रहा है, वायसराय बना दे रहा है, बिना सोचे समझे कि वो जगह कैसी है, जिन जगहों को वो खोजेंगे वो जगह होगी कैसी वास्तविकता में, ठीक है। और ये भी एम्बिशियसनेस के चलते इस बात को एक्सेप्ट कर लेते हैं कि हाँ ठीक है महाराज हमको परमिशन तो दे ही रहे हैं, अब देखा जाएगा जैसा भी वो एरिया होगा, चलो। <clears throat> तो इस तरीके से कोलंबस जो है उसकी राजनीतिक यात्रा शुरू हुई। ध्यान रखिएगा, कोलंबस ने अमेरिका खोज लिया, है ना, वो तो बहुत सालों बाद, ध्यान रखिएगा बहुत सालों बाद इसने अभी ये जो अमेरिका का इलाका खोजा है, जैसे मैंने कहा कि ये इंडिया खोजने निकला था, तो इसने लोगों को क्या कहा कि ये जिधर आया है कैरेबियन आइलैंड्स के पास, उधर वो लोगों को कहेगा भाई ये पश्चिम का इंडिया है, ये वेस्ट इंडिया है, वेस्ट इंडीज, क्योंकि ये इंडीज खोजने के लिए निकला था ना, इंडीज मार्को पोलो की बुक में इंडिया और ईस्टर्न कंट्रीज के लिए वो टर्म इस्तेमाल किया गया था। तो <clears throat> इसने कहा अरे ये पश्चिम का भारत है यार, वेस्ट के वाला भारत है ये, ईस्ट में भारत जो है वो होगा, लेकिन ये वेस्ट का इंडिया है, ये वेस्टर्न का इंडिया, वेस्टर्न इंडिया है, ठीक है ना। तो इस तरीके की बात हमारे कोलंबस ने लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए की। वो बहुत सालों बाद भला हो एक <clears throat> दूसरे फिलोसोफर का जिसका नाम था अमेरिगो वेस्पुची, ठीक है। सो अमेरिगो वेस्पुची जो है इसने सबसे पहले कहा कि भाई ये कोलंबस जो है वो सबको बेवकूफ बना गए और वास्तविकता में ये इंडिया नहीं है, ये ये दूसरा आइलैंड है, ये पश्चिम का भारत नहीं है, पागल मत बनो, कोलंबस ने जो कहा है। अब जब अमेरिगो वेस्पुची ने इस चीज को बताया तो उसने तो उसी के नाम पर फिर आगे उस पर्टिकुलर लैंड का, उस पर्टिकुलर पूरे लैंड मास का नाम क्या रख दिया गया, अमेरिका रख दिया गया, नॉर्दर्न अमेरिका, सदर्न अमेरिका। तो इस तरीके का कंसेप्ट जो है वो आपको ध्यान रखना चाहिए। तो अमेरिगो वेस्पुची के नाम पर अमेरिका को जो है वो बाद में नाम लेके बुलाया गया। चलो <clears throat> नाउ अब यहां से आ, हमारे कोलंबस के प्लान जो थे वो आगे एक्सटेंड होने शुरू हुए। कोलंबस का जो प्लान है वो यही नहीं किसी एक टेरिटरी में जाना, वहां पर अपना मालिकाना हक स्थापित करना, वहां पर रूल करने लगना। रूल करने के लिए भी तो लोकल लोगों को डिफीट करना पड़ेगा, कंट्रोल करना पड़ेगा, वॉर की सिचुएशन बनेगी, इसलिए ज्यादा से ज्यादा रिसोर्सेस और धन इकट्ठा करना भी उतना ही ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो इसलिए अब कोलंबस ने क्या किया, यहां से यहां से धीरे धीरे कोलंबस ने <clears throat> क्या किया, कुछ जगहों पर जो उस समय स्थापित हैं वहां पर अपना कोऑपरेशन जो है वो एक्सटेंड करना शुरू कर दिया, ध्यान रखना, ठीक है। So he enlisted their cooperation in pressing forward to the larger island of, ठीक है, जो कुछ बड़े बड़े आइलैंड थे वहां पे, उन बड़े आइलैंड में जो समर्थन है वो जुटाना शुरू कर दिया। इन आइलैंड्स का नाम रखा गया क्यूबनास्कन आइलैंड। क्यों? यहीं से नाम आता है क्यूबा, ठीक है। तो क्यूबनास्कन आइलैंड जो हो गए या क्यूबा जिसे आप कह रहे हैं ना, <clears throat> उन्हीं के नाम पर इसने आ, या इन्हीं आइलैंड से इसने जो है वो धीरे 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 करके सपोर्ट ऑर्गेनाइज करना शुरू किया। क्यूबा का जो इलाका है, जिसे अब हमारा कोलंबस अभी आ, मतलब अब हम आज क्यूबा के नाम से जानते हैं, कोलंबस हमारा इसे क्या सोचता था कि जापान है ये, ठीक है ना, जहां पर जापान है, मतलब जिस जगह पर क्यूबा है वहां पर इसे लग रहा था कि ये जापान का इलाका है, ठीक है ना। <clears throat> मतलब कुल मिला के उसके इमेजिनेशन में क्या चल रहा है, उसके इमेजिनेशन में अभी भी आ, इंडिया ही चल रहा है, ध्यान रखिएगा। मतलब कई, जैसा मैंने कहा ना कि वो तो बाद में क्लियर हुआ कि जिस जगह पर कोलंबस पहुंचा है वो इंडिया नहीं है, ठीक है, <clears throat> वो बाद में वेस्टर्न इलाका है, और फिर बाद में इन्होंने वो चीज़ क्लियर करी। चलो, तो <clears throat> जापान का इलाका, वहां से इसने कॉपरेशन ऑर्गेनाइज, मतलब जापान का इलाका नहीं, जिसको इसने जापान समझा वो क्यूबा था, और वहां पर भी इसने धीरे धीरे कॉपरेशन ऑर्गेनाइज करना शुरू कर दिया। क्लियर है। यहां पर कुछ इलाकों के नाम भी बदलेगा, जैसे हिस्पैनिडो, हिस्पैनियोला, ठीक है ना, जो कि आज आपका डोमिनिकन रिपब्लिक और हैती के बीच में ये एरिया पड़ता है। क्लियर है। तो हिस्पैनियोला जो है वो इलाका आपके <clears throat> यहाँ पे आपको दिखेगा नहीं, ठीक है, क्योंकि उसके लिए दूसरा मैप चाहिए होगा आपको। तो हैती और डोमिनिकन रिपब्लिक के आसपास वो पड़ता है वो पर्टिकुलर आपका इलाका। तो ये कुल मिला के हमारे कोलंबस की अभी के जो अचीवमेंट है वो लगभग लगभग कंप्लीट हो रही है। चलो अब यहां से थोड़ा सा जो कॉन्फ्लिक्ट वाली सिचुएशन है उसके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। चलो अब कोलंबस हमारे अरावाक जो ट्राइबल्स हैं उनकी हेल्प से आगे बढ़ना शुरू हो रहा है, है ना। जैसा अभी आपने डिस्कस किया कि जो क्यूबा और बाकी जो हिस्पैनियोला के जो एरिया हैं वहां पर वो आगे बढ़ रहा है, ठीक है। क्यों बढ़ रहा था? तो उसको ये लगा ना कि भाई हम जहां पर आए हैं वहां पर गोल्ड नहीं है, तो उसको डाउट तो है थोड़ा सा कि भाई इंडिया में तो सुना था कि गोल्ड है, अब ये कौन सी जगह है, चलो कोई बात नहीं है, वेस्ट इंडिया में नहीं है तो आगे बढ़ आगे बढ़ते हैं, वहाँ देखते हैं। तो अब इन अरावाक्स के कॉपरेशन से उसने बाकी एरिया को भी थोड़ा सा एक्सप्लोर किया, और अब उसको गोल्ड तो चाहिए था, तो यहाँ पर इमीडिएट उसकी जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी हुई नहीं। उसको किसी ने बताया कि देखो ये जो हैस्पियोनोला जो आपके <clears throat> ये एरिया है यहाँ पर आपको जो है गोल्ड वगैरह मिल जाएगा, तो चलो आगे बढ़ते हैं। तो अरावाक्स के कॉपरेशन से ये लोग आगे की जर्नी में निकलेंगे, लेकिन अब यहां से आगे का जो सफर है वो इनके लिए थोड़ा सा क्या है, मुश्किल था, ध्यान रखिएगा। क्लियर है। <clears throat> और यहां का जब सफर शुरू किया इन्होंने, तब इनको और ज्यादा खतरों का सामना करना पड़ा, क्योंकि अब जब ये आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर कैरिब ट्राइब्स, जिनके बारे में आपने पहले जब मैं इंट्रोडक्शन दे रहा था आपको confrontation of cultures का, तो उस समय मैंने कैरिब ट्राइब का जिक्र किया था। ये कैरिब ट्राइब जो है, इन्होंने तो अरावाक को भी जो है वो आ, अपने एरिया में पूरी तरह से स्वतंत्रता नहीं दी हुई थी, तो कैरिब ट्राइब्स थोड़ी सी, यानी कैरेबियन जो और दूसरी ट्राइब्स थी उस समय, जिन्हें हम टोटल कैरिब ट्राइब कह रहे हैं, ठीक है, ये थोड़ा सा खतरनाक है, थोड़ी सी फियर्स हैं, कंपेरेटिवली टू हमारे अरावाक और जो हमारे मायन और बाकी लोग हैं। तो इसलिए अब इनके साथ में इनका कॉन्फ्लिक्ट होना शुरू हुआ, ठीक है। और कॉन्फ्लिक्ट के दौरान इनको बड़ा मुश्किल हुआ, ठीक है, <clears throat> कि ये आगे बढ़ पाएंगे, ठीक है। पूरे उस इलाके में इनको सफ़र तय करने में लगभग बत्तीस हफ्ते लग गए और इस थर्टी टू वीक में इनको कुछ खास मिला नहीं, ठीक है ना। <clears throat> और ये वापस वहाँ से जब वापस आने की कोशिश करेंगे तो वापस आने की कोशिश के दौरान भी इनके शिप्स जो हैं उनमें वॉर्म्स, कीड़े वगैरह लगना शुरू हो जा रहे हैं। मतलब कुल मिला के आप कहो कि इनकी जो स्थिति है थोड़ा सा दयनीय होती चली जा रही है, ठीक है ना। <clears throat> थकावट, समुद्री यात्राओं का जो थकावट है वो भी अच्छा खासा इनको फिजिकली परेशान कर रहा था। तो जब ये आगे पहुंचे तो अब इनको ये कंफर्म हो गया कि यार देखो हमको इंडिया तो मिला नहीं है, ठीक है ना। <clears throat> अब जिस एरिया को हम पाए हैं वो एरिया जो है वो हमारा कुछ एक नया कॉन्टिनेंट होगा। इसी नए कॉन्टिनेंट में हम क्या करते हैं, जो भी ऑक्यूपेशन है अपना वो ऑक्यूपेशन करते हैं। क्लियर है? तो <clears throat> अब आगे आप देखोगे अगले वीडियो में हम डिस्कशन शुरू भी करेंगे, जिसे मैं आपको ये बताऊंगा भी कि किस तरीके से हमारे कोलंबस ने वहां पर धीरे धीरे फिर अपना ऑक्यूपेशन शुरू किया, यानी अपना जो पॉलिटिकल सेटलमेंट है वो शुरू किया। चलो <clears throat> अब उस समय आप देख रहे हो कि अमेरिका में आज भी आपको बहुत सारे ऐसे नाम हैं जो मिलेंगे और वो नाम आज के डेट में इसी ज़माने को बिलोंग करते हैं, ठीक है। क्योंकि उस ज़माने में क्या होता था कि ज़्यादातर जो नाम होते थे वो उन लोगों के नामों में रख दिए जाते थे जो लोग उसको एक्सप्लोर करते थे या फाइंड आउट करते थे, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो उदाहरण के लिए जैसे मैं कहूँ कि <clears throat> Columbus है, तो अमेरिका में, हालांकि अमेरिका में कोलंबस को इतना भी ज़्यादा कोई सम्मान नहीं मिला कि ये बहुत सारी जगहें जो है वो उसी के नाम पे रहेंगी, पर फिर भी आप कह सकते हैं कि याददाश्त के तौर पर या उसको उसकी उसकी स्मृति के तौर पर सिर्फ एक ही पर्टिकुलर क्षेत्र है वहां पर अमेरिका में, जो कि नॉर्थ वेस्टर्न <clears throat> south America में है। साउथ अमेरिका का जो नॉर्थ वेस्टर्न हिस्सा है जिसे हम कहते हैं कोलंबिया, ठीक है। तो कोलंबिया का जो इलाका है वहां पर आपको ये थोड़ा सा आ, <clears throat> मिल जाएगा, है ना। तो ये कोलंबिया जो इलाका है वो आपको दो जगहों पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। अमेरिका में भी एक छोटी सी डिस्ट्रिक्ट है और हमारे सदर्न अमेरिका के पास में भी एक छोटी सी डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम कोलंबिया रखा गया है। क्लियर है? हालांकि आपको बताऊं कि सदर्न अमेरिका के हिस्से पर कोलंबस पहुंचा भी नहीं था। क्लियर है? <clears throat> इन जगहों पर जहां पर उसका नाम कोलंबिया रखा गया उस जगह पर वो पहुंचा भी नहीं था, वो पहुंचा तो बेचारा सेंट्रल अमेरिका के आसपास था, है ना। चलो <clears throat> बाद में फिर ये नॉर्थ अमेरिका और सदर्न अमेरिका का जो हिस्सा है जिन्हें कोलंबस इंडिया या वेस्ट इंडिया कह के बुला रहा है, है ना, ये बहुत सालों बाद जो है वो एक ज्योग्राफिकर है, जैसा मैंने कहा थोड़ी देर पहले आपको कि एक हमारा ज्योग्राफर है फ्लोरेंस का, ठीक है, फ्लोरेंस शहर का, उसने इस बात को क्लियर किया कि कोलंबस ने जो कुछ भी खोजा है वो बेसिकली अमेरिकन मतलब अमेरिका तो नाम नहीं आया था, बट उसने कहा वो बेसिकली इंडिया तो नहीं है, वो कोई एक दूसरा एरिया है, ठीक है। उसको न्यू वर्ल्ड नाम दिया इस व्यक्ति ने, अमेरिगो वेस्पुकी ने उसको न्यू वर्ल्ड नाम दिया। और बहुत बाद में फिर इसी, चूंकि इसी इंसान ने सबसे पहले ये क्लियर किया कंफ्यूजन लोगों का कि देखो कोलंबस जो खोजा था वो अमेरिका था, या मतलब मैं अमेरिका शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं, लेकिन आप, आप ऐसा माने कि उसने ये कहा कि इंडिया नहीं था, और इंडिया नहीं था तो क्या था, तो फिर न्यू वर्ल्ड कहा गया कि न्यू वर्ल्ड एक नया ही संसार था वो, क्लियर है। तो अब इसी को डेडिकेट करने के लिए कि नया संसार कह के तो बुलाएंगे नहीं, एक पर्टिकुलर टर्म तो देना पड़ेगा। तो फिर बहुत सालों बाद 1507 में एक जर्मन फिलोसोफर थे, हमारे जर्मन पब्लिशर थे, इन्होंने अमेरिका नाम जो है वो कॉइन किया इन पर्टिकुलर आइलैंड्स के लिए। और ये जो अमेरिका नाम है ये बेसिकली कहाँ से लिया गया, इन्हीं के नाम से, अमेरिको के नाम से लिया गया कि इन्होंने जो है वो सबसे पहले कंसेप्ट क्लियर किया लोगों का कि देखो ऐसा है कि अमेरिका जो है वो <clears throat> अलग एरिया है, इंडिया अलग एरिया है। अभी ये वेस्ट की बात की जा रही है और वो ईस्ट की बात की जा रही थी। कोलंबस ईस्ट जा ही नहीं पाया और ईस्ट नहीं जा पाया, वेस्ट की तरफ आया और उसने इसी को कह दिया वेस्ट इंडीज, ठीक है, यानी इंडीज ही है ये, इंडिया ही है, बट ये वेस्ट का इंडिया है। अब इतना तो समझ में आ गया था उसको, क्योंकि कंपास वम्पास लिया था उस, उसने, तो समझ गया, समझ गया कि भाई नॉर्थ में है, वेस्ट में है, साउथ में है। अब इतना तो डायरेक्शन का कंफ्यूजन नहीं था, कंफ्यूजन सिर्फ एरिया का था, क्योंकि अब लोगों से मिले तो थे नहीं कि हम कैसे दिखते हैं, इंडिया के लोग कैसे दिखते हैं, है ना, और इंडिया कैसा है ये भी नहीं देखा था। तो उसको ये लगा कि भाई जहाँ आए वो इंडिया ही होगा, इसलिए वेस्ट इंडिया है, ठीक है। तो मतलब ज़बरदस्ती वाली बात हो गई कि जब इंडिया पूरब में है तो पश्चिम में ज़बरदस्ती क्यों कह दे रहे हो, पर अब हमने खोजा तो है ही कुछ ना कुछ, तो उसको हम कुछ ना कुछ कहेंगे। चलिए, तो अभी तक आप देखिए कि कोलंबस निकला और उसने जो है वो अरावाक्स के साथ में कन्फ्रंटेशन, मतलब अरावाक्स का मिलना जुलना हुआ, उनके बारे में कोलंबस बताता है अपनी लॉग बुक में कि किस तरीके के लोग हैं, और हमें अरावाक्स का नेचर भी पता चल गया। पहले के भी वीडियोस में देखा हमने, और अभी स्पेन के जो हमारे एक्सप्लोरर है कोलंबस, कोलंबस इसके मुंह से भी निकल गया है ना। और इसके बाद उसने जब वहां पे सोना नहीं मिला तो उसको आसपास की जगहों पर भी एक्सप्लोर किया। आसपास की जगहों पर जब एक्सप्लोर करने गया तो उसको बहुत चैलेंजेस फेस करने पड़े, और बहुत सारे चैलेंजेस के साथ साथ तमाम सी सिकनेस है ना, उनकी नावें खराब हो रही हैं, लोग थक रहे हैं, ये सब तमाम समस्याएं हुई, ठीक है। दुनिया को भी पता चला कि जो एरिया इसने कोलंबस ने खोजा है वो वो एरिया नहीं है जिसको वो खोजने के लिए निकले हैं। बाद में अमेरिगो ने बताया कि न्यू वर्ल्ड है, और फिर उसी के नाम पर वो अमेरिका पड़ गया। अब इस पार्ट से हम ये देख रहे हैं कि कैसे स्पेन ने अमेरिका में अपने साम्राज्य की स्थापना करी, यानी कि कन्फ्रंटेशन जो है वो एग्जैक्टली जो वर्ड है उसकी अब हम बात शुरू कर रहे हैं यहां से कि अब कन्फ्रंटेशन शुरू हो रहा है, क्योंकि अभी पिछले जस्ट कुछ मिनट्स पहले मैंने आपको बताया कि कोलंबस ने क्या किया है। कोलंबस जब आया है तो <clears throat> आ, क्या कर रहा है वो, बहामास के पास जो आइलैंड है उस आइलैंड में उसने अपना स्पेनिश जो फ्लैग है, ठीक है, अपना फ्लैग जो है वो लगा दिया है। अब लोगों को तो पता नहीं है ना कि ये महाराज फ्लैग वैग लगा के डिनोट क्या करना चाह रहे हैं। वहां के जो ट्राइबल्स हैं वो इस बात को समझ नहीं पा रहे हैं कि ये फ्लैग वैग लगाया इन्होंने, इसका मतलब ये है कि यहाँ के वायसरॉय बन गए, रूलर बन गए, साहब बन गए, और हम लोगों को अब इनके सबॉर्डिनेट के तौर पर जो है वो रिएक्ट करना है या बनना है, यानी ये हमारे साहब हैं एक्चुअल में, एक तरीके से हमारे सुप्रीम रूलर हो गए। अब जब उनको ये बात पता चलेगी तो प्रॉब्लम तो होगी ही, ठीक है ना। चलो, <clears throat> तो स्पेन इस बात से पहले से भी वाकिफ था। आपने देखा कि जब वो समुद्री यात्राएं शुरू हुई तो समुद्री यात्राएं करने के दौरान इन्होंने पहले ही सारी प्रिपरेशन कर रखी थी। प्रिपरेशन कैसे कर रखी थी भाई, अपने साथ बाकायदा मिलिट्री कंटाइंजेंट और सोल्जर्स वगैरह सब लेके आया था, ठीक। तो भारत में जब अंग्रेज आ रहे हैं और वो जब बहुत सालों बाद झगड़ा कर रहे हैं आपसे, युद्ध लड़ रहे हैं, तो कोई नई बात नहीं थी, क्योंकि ये बहुत पहले से मामला शुरू हो चुका था, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो ये यूरोपियंस बाकी दूसरी जगहों पर जाकर छोटी छोटी जगहों पर, वो तो भारत आए थे और बहुत ज़्यादा विकसित था भारत यूरोप की तुलना में उस ज़माने में, इसलिए उनकी हिम्मत नहीं हुई बाद में, और मतलब पहले पहले नहीं हुई हिम्मत, और बाद में फिर उन्होंने देखा कि यार यहाँ तो सब मामला जो है वो अंधेर नगरी चल रहा है, है ना, मुगल एम्परर भी अपने डिक्लाइन में है, छोटे मोटे नवाब हैं, इनको निपटाओ। तब उनकी हिम्मत बढ़ गई कि ठीक है इनसे लड़ेंगे, जीत जाएंगे, कोई समस्या नहीं है, लड़ो, इनको डिवाइड करो, रूल करो इनके ऊपर, है ना। अदरवाइज <clears throat> शुरुआत में उनकी हिम्मत नहीं पड़ी, अदरवाइज वो पहले ही आर्मी वार्मी लेके आते और कब का आपको बोलते लाओ टैक्स दो। तो स्पेनिश एक्सपीडिशन और the expansion was based on display of military strength, यानी कि स्पेन, जैसा मैंने कहा कि पूरी तैयारी से आया था, तो स्पेन के जो सोल्जर्स थे इन्होंने बाकायदा गन पाउडर वगैरह का इस्तेमाल किया, ठीक है, अपने साथ घोड़े वोड़े हॉर्स वगैरह लेके आए हुए थे, ठीक है, कि जहां भी आवश्यकता पड़ेगी तो बाकायदा फिर क्या करेंगे, युद्ध की स्थिति क्रिएट होगी और युद्ध लड़ना भी शुरू कर देंगे हम, ठीक है। तो स्पेन ने जो अपना पूरा विस्तार किया वो अपनी सैन्य क्षमता के आधार पर, बारूद और घोड़े वगैरह जो भी अपने साथ लेके आए थे उनके आधार पर किया, ठीक है। अब लोकल लोगों के साथ जब इनके कन्फ्रंटेशंस होने शुरू हुए तो लोकल लोगों को इन्होंने मजबूर किया कि देखो ऐसा है कि अब हम यहाँ के रूलर हैं और आपको हमें क्या करना होगा, टैक्सेस पे करना होगा, क्लियर है। तो लोकल लोगों को, अरावाक्स वगैरह को इन्होंने क्या किया, मजबूर करना शुरू किया, दबाव देना शुरू किया कि या तो आप हमें ट्रिब्यूट पे करिए, ठीक है, और to work in gold and silver mines, या फिर यहाँ पे जो भी यहाँ पे रिसोर्सेस मिले हैं या फिर दूसरी जगह पर जो भी रिसोर्सेस मिले हैं, गोल्ड और सिल्वर की जो माइंस मिली हैं, वहां पर आप काम करिए गोल्ड को एक्सट्रैक्ट करने के लिए, सिल्वर को एक्सट्रैक्ट करने के लिए, ठीक है, एक ही बात है।
आप समझ में आया अरावाक्स को कि यार ये तो मामला गड़बड़ हो गया, ठीक है। <clears throat> हम तो इनको बड़ा अतिथि और मेहमान मान रहे थे और ये तो डंडा वंडा लेके खड़े हो गए कि चलो या तो काम करो या तो पैसे दो हमको, या फिर हमारे साथ चल के पर्टिकुलर जगहों पर काम करो, खान में जो माइंस हैं वहां पर काम करो। लोकल जो चीफ थे अरावाक कम्युनिटी के, ठीक है, इन लोगों को एनलिस्टेड किया गया, ठीक है, कि मतलब जो कुछ जानकार लोग हुआ करते थे, क्योंकि हर ट्राइब में ऐसा होता है ना कि भाई ये पर्सन जो है वो आसपास के एरिया को काफ़ी ज़्यादा जान, जानता है, काफ़ी ज़्यादा नोन है इसको। तो जो लोकल चीफ्स थे, लोकल चीफ्स को पॉइंट आउट किया गया और इनको एनलिस्ट किया गया कि भैया ऐसा है कि आप हमको नए नए जो एरियाज हैं यहाँ पे उनको एक्सप्लोर करने में हेल्प करेंगे, ठीक है। <clears throat> और सबसे ज़्यादा प्रेफरेबली इसमें यह होगा कि इन नए क्षेत्रों को जिनको आप हमें एक्सप्लोर करने में हेल्प कर रहे हैं उनमें ज़्यादातर उन क्षेत्रों को बताइए जहां पर पॉसिबली हमें गोल्ड मिले, जहां पर ज़्यादा से ज़्यादा गोल्ड मिले, ठीक है ना। तो अब गोल्ड खोज रहे हैं ये, अब गोल्ड क्यों खोज रहे हैं ये सब बहुत अच्छे से पता है आपको। यूरोप की जो कंडीशन है वो इतनी बदतर है कि अब पैसे तो चाहिए ही सही है ना, और इवन पूर्व के साथ व्यापार करने के लिए भी इनको गोल्ड चाहिए। इंडिया भी अगर पहुंचते तो इंडिया पहुंचते तो वहां पर रूल करने के लिए, वहां पर ट्रेड करने के लिए भी इनको क्या है, गोल्ड की रिक्वायरमेंट तो होती है। तो अब ये गोल्ड जो है वो यहां से इकट्ठा किया जा रहा है। चलो <clears throat> इनकी गोल्ड की जो लालच है, इनकी जो ग्रीड है गोल्ड की, वो वायलेंट बना देगी इनको धीरे धीरे, ध्यान रखना, ठीक है। और वहां पर वायलेंट इंसिडेंट्स होने लग गए, और जब इनके प्रति लोकल अरावाक जो लोग हैं इनके प्रति जब हिंसात्मक गतिविधियां होने लगी, वायलेंट एक्टिविटीज होने लगी, तो वहां पर लोगों ने रेजिस्ट करना भी शुरू किया, विद्रोह करना शुरू किया, रिवॉल्ट्स होने शुरू हो जाएंगे, ध्यान रखना, ठीक है। <clears throat> अब जब रेजिस्टेंस होंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि फाइट्स होंगी, और हमारे स्पेनिश कंपैरेटिवली हमारे जो अरावाक्स हैं उनसे थोड़ा सा तो एडवांस ही हैं एमुनिशंस में, टैक्टिक्स में, वेपन्स में, क्योंकि वो पूरी तरह से लड़ने के मूड से ही आए थे। उनको पता था कि हम जिन नए जगहों पर जा रहे हैं तो वहां पर भी कुछ लोग होंगे, तो हो सकता है उनसे हमारा कन्फ्रंटेशन होगा ही सही, तो उससे वो पहले से प्रिपरेशन में आए थे। अरावाक्स इस बात से तो बिल्कुल भी वाकिफ थे नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर बड़े पैमाने पर मिलिट्री रिप्रेशन शुरू होंगे, है ना, यानी कि जो विद्रोह है उनको दबाया गया और सैनिक शक्ति की सहायता से विद्रोहों को दबाया गया। जो सोल्जर्स हैं गन पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हैं, है ना, इन्होंने उनको मारना शुरू कर दिया। अरावाक्स अभी इन चीज़ों से अनभिज्ञ थे, अरावाक्स को इतना जो है वो एडवांस नॉलेज नहीं था, अरावाक को इन चीज़ों के बारे में ज़्यादा पता नहीं था। तो अरावाक्स को इन्होंने सप्रेस करना शुरू किया, उनका दमन करना शुरू किया और उन लोगों को ज़बरदस्ती कामों पे लगाना शुरू कर दिया, ठीक है। <clears throat> बहुत सारे अरावाक्स तो इन युद्धों में मारे गए, बहुत सारे अरावाक्स जो हैं वो इन फोर्स लेबर के द्वारा मारे गए। और ये यूरोपियंस जो कि अब तमाम बड़ी दूरी से सफ़र तय करके और यूरोप के माहौल से आए थे, और अरावाक्स ने ऐसे लोगों का अभी तक जो एक डायरेक्ट टच है वो फील नहीं किया था, है ना। तो उनकी इम्यूनिटी यूरोपियन के इम्यूनिटी से अलग थी और ये अपने साथ बहुत सारी बीमारियां भी लेके आए, क्योंकि इनको खुद को कई सारी बीमारियां थी। समुद्री यात्राओं के दौरान इनको कुछ बीमारियां हो गई, ठीक है, <clears throat> जैसे पॉक्स वगैरह की बीमारी जो है उस ज़माने में बहुत ज़्यादा थी, तो ये जब क्लाइमेटिक चेंजेस होते थे तो पॉक्स की बीमारी हो जाती थी। इन अरावाक्स लोगों को ऐसी कोई बीमारियां नहीं थी, लेकिन ये अपने साथ में बड़े पैमाने पर बीमारियां लेके आएंगे और ये बीमारियां जो है इन अरावाक लोगों को होंगी या इन लोकल जो ट्राइब्स हैं इन ट्राइब्स को होनी शुरू हो जाएंगी, और इससे भी बड़े पैमाने पर हमारे जो ट्राइबल्स हैं उनकी डेथ होनी शुरू हो जाएगी। लोकल लोगों को जब ये बीमारियां फैलनी शुरू हुई तो उनको ये लगा कि यार देखो ऐसा है, ये जो बीमारियां हो रही हैं ये कैसे हो रही हैं, तो उनको कोई चीज़ समझ में तो आती नहीं थी। इनोसेंट अरावाक ट्राइब्स हमारे बेचारे, उनको लगता था कि यार ये जो गोलियां मारते हैं गन पाउडर से, ये जो गोली निकल के आती है ना, इनविजिबल बुलेट जो दिखती तो नहीं है, क्योंकि अब वो पहले तो वो गन में बंदूक बंदूक में जो है गोली वोली डाल के रेडी रखते थे अपना, और जैसे ही आए तो बस शूट कर दिया, यानी शूट करना शुरू कर दिया। तो अब इनको लगता था कि यार ये जो इनविजिबल बुलेट्स हैं, ये जो गोलियां चलाते हैं, ये जो गोली जैसा निकलता है इनके इस गन से, इनके इस इंस्ट्रूमेंट से, वही जो है हम लोगों का आ, हम लोगों के अंदर इस तरह की बड़ी बड़ी घातक बीमारियां जो है वो पैदा कर रहा है, ठीक है ना। और स्पैनियर्ड्स जो है वो बड़े चतुर हैं, है ना, बड़ी बड़ी बीमारियों के साथ साथ निपटा रहे हैं इनको और बहुत तेजी से अपने बंदूक वगैरह से। क्लियर है? तो आप ये मान के चलो कि अरावाक कम्युनिटी पहले स्पेनिश एनकाउंटर से इतनी बुरी तरीके से प्रभावित होगी कि वो लगभग अपने एक्सटिंक्शन के निकट तक पहुंच जाएगी। एक्सटिंक्ट होने का मतलब है कि लगभग अरावाक प्रजाति जो है वो खात्मे की तरफ पहुंच जाएगी, ठीक है ना। और आप मान सकते हैं कि जो एक बहुत ही अच्छी प्रजाति थी, शांतिप्रिय लोगों की जो प्रजाति थी अरावाक्स की, है ना, इसका जो एक्सटिंक्शन है, है ना, वो आपको एक तरीके से याद दिलाएगा कि किस तरीके से जो स्पेनिश लोग हैं इन लोगों ने एनक्रोचमेंट्स करे, ठीक है, हस्तक्षेप करे, अतिक्रमण करा इन जनजातियों के लोगों का अपनी ग्रीड की वजह से, और उनके बीच में जो एनकाउंटर्स हुए वो एनकाउंटर्स बेसिकली इनके आ, क्या कहेंगे, विलुप्ति का कारण बनेंगे, ध्यान रखना। उसके कुछ जैसे जैसे अरावाक्स की संख्या कम हो रही थी, हालांकि पूरे नहीं हुए थे, लेकिन मान के चलो कि जो अरावाक हैं वो लगभग लगभग अब अपने खात्मे की तरफ थे, एक्सटिंक्ट होने की कगार पर थे, ठीक है। <clears throat> लगभग अपने एक्सटिंक्ट होने के ही कगार पर थे। अब अभी स्पेनिश लोग तो अरावाक से निपट रहे थे, लेकिन उनकी जो भूख थी, उनकी जो ग्रीड है सोने को लेकर, गोल्ड को लेकर, वो ख़त्म तो हुई नहीं थी। और यहाँ पर अब आगे इन्होंने ऑलरेडी एक्सप्लोर करना शुरू ही कर दिया था, इन अरावाक सीनियर्स ट्राइबल्स को साथ में लेके एक्सप्लोर करना तो शुरू ही कर दिया था। तो अब आगे धीरे धीरे लगभग अगले 50 सालों में आप देखोगे कि स्पेनिश जो है वो बहुत बड़े इलाके को, बहुत वास्ट एरिया को जो है वेस्टर्न हेमिस्फीयर के खोज लेंगे, ठीक है। और लगभग आप कहो कि ग्लोब में, ठीक है, ईस्टर्न और वेस्टर्न हेमिस्फीयर हो गया हमारा, ठीक है। तो इस वेस्टर्न हेमिस्फीयर के मैक्सिमम इलाके खोजेंगे और लगभग 40 डिग्री नॉर्थ से लेके 40 डिग्री 40 डिग्री नॉर्थ से लेके 40 डिग्री साउथ तक का जो इलाका है, 40 डिग्री नॉर्थ से 40 डिग्री साउथ तक का जो मैक्सिमम इलाका है, और नीचे थोड़ा, हाँ इसी के आसपास आप आ सकते हैं, यानी नॉर्थ से लेके साउथ तक का जो मैक्सिमम एरिया एक्सपैंड है इसमें नॉर्दर्न और सदर्न अमेरिका का, उसको इन्होंने लगभग एक्सप्लोर कर लिया था, ठीक है, 40 डिग्री नॉर्थ 40 डिग्री साउथ। और इनको चैलेंजेस अब ज़्यादा नहीं मिले थे, ध्यान रखिए, चैलेंजेस मुख्यतः यही मिले थे, अभी चैलेंजेस तो और मिलेंगे भी, आप देखना, ठीक है ना। <clears throat> तो ये जो है ये स्थिति थी, ध्यान रखना। और इन जगहों पर 40 डिग्री नॉर्थ से लेकर 40 डिग्री साउथ के आसपास जब स्पेनिश इनको कॉन्कर करेंगे, इनको जीतेंगे, तो यहाँ पर आपको पता है कि यहाँ पर कुछ एम्पायर्स हैं। अरावाक्स ने तो एम्पायर बना के नहीं रखा, लेकिन आपको पता है कि एज़टेक्स हमारे, है ना, इंकास हमारे, इनका बाकायदा क्या है एम्पायर, स्पेशली हमारे इंकास का जो है वो एम्पायर एस्टैब्लिश है, वो आपने पिछले वीडियोस में पढ़ा हुआ है। तो यहाँ पर अब आप देखोगे, है ना, <clears throat> कि यहाँ ये जो दो बड़े एम्पायर्स हैं, मायन एम्पायर, इंकास एम्पायर, इनके साथ भी स्पेनिश लोगों का कन्फ्रंटेशन जो है वो होने वाला है। तो उस वीडियो को हम आगे कंटिन्यू करेंगे कि किस तरीके से हमारे स्पेनिश जो हैं इन्होंने बाकी जो एम्पीरिकल ट्राइब्स हैं, थोड़े बहुत राज्य विस्तार वाले ट्राइब्स हैं, उनको कैसे ख़त्म किया। इलेवेंथ ग्रेड के, इलेवेंथ क्लास के वीडियोस लगभग कंप्लीट होने को हैं और आपको चैप्टर वाइज वीडियोस देखने हैं, है ना, तो आपके पास यूट्यूब का ऑप्शन तो है ही सही। यूट्यूब के अलावा आपके पास सबसे अच्छा ऑप्शन है कि आप वेबसाइट से जाएं, क्योंकि यूट्यूब में बहुत आपको वॉच पॉच हो जाएगा, बहुत सर्च करना पड़ेगा, और उसके बाद भी हो सकता है कि मोबाइल में चूंकि प्रॉपर जो है वो इतनी सारी चीज़ें हैं तो फाइंड आउट करने में थोड़ा ट्रबल हो जाता है, थोड़ा कॉम्प्लिकेट हो जाता है। तो आप बेहतर है वेबसाइट पे जाएं, magnet brains dot com type करें, फटाक से वेबसाइट खुल जाएगी, इस तरीके का वेबसाइट दिखेगा आपको, है ना। इसी में आपको यहाँ पर आना है एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज, क्लासेस आपको दिख ही रही हैं, 12, 11, 10, 9 सारी क्लासेस दिख रही हैं। इन क्लासेस में अब आपको चूंकि 11 क्लास की History चाहिए तो आप class 11th में यहाँ पे क्लिक करेंगे, फैकल्टीज़ की लिस्ट मिल जाएगी, सारे फैकल्टी मेंबर अवेलेबल हैं। उसके बाद आप class 11 की History में क्लिक करेंगे, ठीक है, तो ह्यूमैनिटीज़ के पास आपको History मिल जाएगा उसमें बाकी सारे subject political science, political science, geography, बाकी सारे सब्जेक्ट्स में मिल जाएंगे। अब यहाँ पर आप जो है देखेंगे कि ये History है बेसिकली इलेवेंथ क्लास की, उसमें नीचे फिर Chapter वाइज सारे डिटेल्स दिए गए होंगे। जैसे सबसे पहले पूरे सिलेबस का ओवरव्यू दिया गया होगा और फिर बाकी हम सेक्शन वाइज Chapter 1, Chapter 2 इस तरीके से वो कर रहे होंगे। उन चैप्टर्स के भी आपको टॉपिक वाइज वीडियोस मिल जाएंगे, टॉपिक के भी सब टॉपिक वीडियोस मिल जाएंगे। पॉसिबल हुआ होगा बनाना तो, अदरवाइज टॉपिक का तो मिलेगा ही सही, है ना। और कई बार आपको एक ही टॉपिक के अंदर सब टॉपिक्स के वीडियो इकट्ठे एक वीडियो में मिल जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर आपको आसानी से मिल जाएंगी। आपको पर्टिकुलर जो भी वीडियो देखना होगा, जैसे ही आप उसको क्लिक करेंगे तो उसके नीचे और एक लिस्ट जो है वो खुल जाएगी और फिर उस पर्टिकुलर लिस्ट में टॉपिक और सब टॉपिक्स दिख रहे होंगे। उसमें जैसे ही आप क्लिक करोगे पर्टिकुलर वीडियो प्ले होना शुरू हो जाएगा। आप उसको एंजॉय करिए। और इस तरीके से <clears throat> Magnet Brains आपके लिए जो मेहनत कर रहा है उस मेहनत में आप अपने नॉलेज को बढ़ाते जाइए। फ्री ऑफ कॉस्ट किंडरगार्टन से लेके ग्रेड 12 के वीडियोस आपके लिए हम बनाते जा रहे हैं। So stay tuned with Magnet Brain. Thank you.